आज है 14 मार्च सन 2022। आज का ही कहिए या कहिए अभी का B Ed first semester examination 2021 का पेपर सेकंड आपको मैं पूरा दिखाने जा रहा हूं कि प्रश्न कैसे आए थे। एक सवाल उठता है कि यहाँ 21 क्यों लिखा है जब 22 आज हो गया है। तो देखिए ये पेपर एक्चुअल में मतलब 21 में ही होना चाहिए था, लेकिन कोरोना वायरस के कारण ये पेपर थोड़ा लेट हुआ है, इस वजह से 14 मार्च सन 2022 को इसका पेपर कराया गया। तो देखिए जैसा कि आप सबको पता है इस पेपर में तीन खंड होते हैं और खंड अ, खंड ब, खंड स नौ, छत्तीस और तीस अंक के होते हैं। खंड अ में जो है अति लघुत्तरीय प्रश्न आते हैं, तीन प्रश्न करने होते हैं। तो आइए देखते हैं पहले प्रश्न, पहले खंड में कैसे प्रश्न आए हैं। तो देखिए पहले खंड का जो निर्देश है यहाँ ऊपर दिया गया, आप पढ़ सकते हैं। पहला प्रश्न है शिक्षा मनोविज्ञान के उद्देश्य बताइए। दूसरा अधिगम को परिभाषित कीजिए। तीसरा जन्मजात अभिप्रेरक से क्या अभिप्राय है, जन्मजात अभिप्रेरक के पांच उदाहरण दीजिए। अगला शिक्षण में इंटरनेट की उपयोगिता बताइए, ठीक है। और अगला है अधिगम के नतोदर वक्र पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ठीक है। और खंड ब की बात करें जो कि लघुत्तरी होता है, इसमें आपके सात प्रश्न हैं, चार प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं, सभी नौ नौ प्रश्न मतलब नौ नौ नंबर के होते हैं। पहला प्रश्न इसमें है शिक्षण सूत्र की विवेचना कीजिए। दूसरा थॉर्नडाइक के मुख्य अधिगम नियमों का वर्णन कीजिए तथा उनके शैक्षिक निहितार्थों को बताइए। फिर पन्ना पलटने पर अगला क्वेश्चन आता है अधिगम अंतरण की दशाओं पर प्रकाश डालिए। सूक्ष्म पाठ्य योजना की अवधारणा तथा अधिगम पर इसके प्रभाव को स्पष्ट कीजिए। अगला अभिप्रेरणा के घटकों की विवेचना कीजिए। अगला ब्रूनर के संज्ञानात्मक अधिगम सिद्धांत का विश्लेषण कीजिए। अगला है एलसीडी प्रोजेक्टर एवं ओएचपी में क्या अंतर है, एलसीडी प्रोजेक्टर तथा ओएचपी का शिक्षण में उपयोग बताइए। फिर आपका है दीर्घोत्तरी प्रश्न में यह आपका दिया गया है पहला प्रश्न, शिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति को स्पष्ट कीजिए तथा इसके कार्यक्षेत्र का वर्णन कीजिए। अगला स्किन स्किनर की क्रिया प्रसूत सिद्धांत की व्याख्या कीजिए तथा इसके शैक्षिक निहितार्थ बताइए। लास्ट में दो प्रश्न आपको और दिख जाएंगे, अभिक्रमित अनुदेशन के प्रकारों का वर्णन कीजिए और अगला है आपका फ्लैन फ्लैंडर के अंतरक्रिया विश्लेषण द्वारा शिक्षण व्यवहार का विश्लेषण कैसे किया जाता है, आपको स्पष्ट करना है। तो इस तरह से इतने प्रश्न जो हैं आपके Bed1stsemester मतलब यहाँ पर आया था क्वेश्चन। आपको अगर स्क्रीनशॉट लेना है सारे मतलब प्रश्नों का तो मैं आपको पूरा यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ। आप पहले इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर जूम करके देख लीजिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद इतने का ले लीजिए, फिर उसके बाद इतने का ले लीजिए, ठीक है। तो अगले पेपर के लिए इंतज़ार करिए दो दिन का। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।